नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel job information में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, 28 मार्च की बड़ी खबर निकल कर आ रही है होमगार्ड की। दोस्तों जी हाँ, होमगार्ड जो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं रांची में दोस्तों, उनके उनकी तरफ से जो है बड़ी खबर आ रही है कि 31 मार्च तक जो है मांगें पूरी नहीं हुई तो 1 अप्रैल को मशाल जुलूस निकालेंगे आंदोलनरत होमगार्ड के जवान। तो देखिए दोस्तों, यह जो न्यूज़ है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली न्यूज़ दोस्तों, खासकर तो जो है अगर यदि पारा शिक्षक देख रहे हैं यह न्यूज़ दोस्तों तो ज़रूर को ध्यान में रखें दोस्तों। 16 अप्रैल को आप लोगों का भी है, तो इस बात को ध्यान में रखिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को वीडियो में आप लोग बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लें लेटेस्ट अपडेट के लिए दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, होम होमगार्ड की जो मांग है दोस्तों, अपने मांग को लेकर के जिद में अड़ गए हैं दोस्तों कि अपने मांग को जो है पूरी करेंगे। तो यह न्यूज़ देखिए दोस्तों, रांची से निकल कर आ रही है। बिहार राज्य के तर्ज पर झारखंड के होमगार्ड जवानों को सुविधा देने की मांग को लेकर चल रहा आंदोलन हर दिन तेज हो रहा है। होमगार्ड जवानों ने पहले ही कार्य बहिष्कार कर दिया है। राजधानी रांची में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इस बीच झारखंड होमगार्ड के वेलफेयर एसोसिएशन की ओर से चरणबद्ध तरीके से आंदोलन को आगे बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। संगठन की ओर से देखा जाए तो जारी बयान में कहा गया कि झारखंड राज्य के सभी होमगार्ड जवान साथी अपने अपने ड्यूटी का बहिष्कार करते हुए आंदोलन में शामिल हो जाएं। न्यूज़ को आगे बढ़ाते हुए देखते हैं दोस्तों कि संगठन ने तय किया कि अगर 31 मार्च तक झारखंड राज्य के होमगार्ड जवानों की मांगें पूरी नहीं होती है तो 1 अप्रैल 2021 को मशाल जुलूस निकाले जाएंगे। 5 अप्रैल 2021 को झारखंड राज्य के होमगार्ड जवान जेल भरो आंदोलन करेंगे और जब तक मांगें पूरी नहीं हो जाती तब तक जो है झारखंड राज्य के हो, होमगार्ड जवान जेल में ही रहेंगे। इस दौरान अगर किसी प्रकार की विधि व्यवस्था उत्पन्न होती है तो इसकी सारी जवाबदेही झारखंड सरकार एवं प्रशासन की होगी। संगठन की घोषणा के बाद हर दिन अलग अलग जिलों से आंदोलन को समर्थन करने के लिए होमगार्ड जवान रांची पहुंच रहे हैं। इसमें बड़ी संख्या में महिलाएं शामिल हुई है। अब तक इस आंदोलन में ढाई हज़ार से अधिक महिलाएं शामिल हो चुकी है। तो देखिए दोस्तों, यह जो न्यूज़ है बहुत ही बड़ी न्यूज़ है दोस्तों होमगार्ड के लिए, और जो अपना जिद में अड़ गए हैं दोस्तों और अपना देखिए कहाँ तक जाता है इसका जिद और सफल ला पाता है कि नहीं। देखिए दोस्तों, इस तरह ध्यान में रखिए दोस्तों, पारा शिक्षक 16 तारीख को आ रहा है तो पारा शिक्षक जरूर इस बात को ध्यान में रखें दोस्तों, ठीक है। जो देखिए जितने भी मतलब कठिन परिश्रम कर रहे हैं होमगार्ड, उतना ही पारा शिक्षक को करना बहुत ही ज़रूरी है। और ऐसे कीजिए दोस्तों कि लास्ट और अंतिम कीजिए पारा शिक्षक। जी हाँ, पारा शिक्षक कोई भी देख रहे हैं तो ये इस बात को ध्यान रखें कि अगला जो 16 मार्च 16 अप्रैल को आप लोगों का होने वाला है, ये सोच के कीजिए कि लास्ट और अंतिम, ठीक है, तो सब ठीक होगा दोस्तों। ध्यान में रखिएगा इस बात को। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।